हेलो दोस्तों, मैं आपका प्रबल सतीवाले। इस वीडियो में आज हम देखने वाले हैं Moto G4 plus की condition after 3.5 month rough usage. आप हमें इस लिंक पे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों ये है हमारा Moto G4 plus। जैसे आप देख सकते हैं फिंगरप्रिंट स्कैनर हम इसमें यूज़ कर रहे हैं। दोस्तों इस मोबाइल की कमज़ोरी ये है कि कभी कभी ये आपका फिंगरप्रिंट स्कैन करने से मना कर देता है, मतलब ये कभी रिकॉग्नाइज़ करता है, मतलब थोड़ी थोड़ी इसमें खामियां हैं जो इसे फिक्स करनी चाहिए लेनोवो ने। और साथ ही साथ ये मोबाइल एंड्रॉयड वेयर और VR box को भी सपोर्ट करता है। इस मोबाइल की कभी कभी प्रॉब्लम ये होती है कि हम इसमें इंस्टॉल बटन दबा नहीं सकते। जैसे कि अगर आप स्क्रीन फ़िल्टर यूज़ कर रहे हो तो भी, अगर नहीं भी कर रहे हो तो भी इसमें कभी कभी ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है कि आप इंस्टॉल बटन ना दबा सके। और जैसे कि इसके इश्यूज़ बहुत हैं, लेकिन बहुत माइनर इश्यूज़ हैं। जैसे हीटिंग इशू है इस मोबाइल में अभी भी, जैसे एक्स्ट्रा चार्ज करने पे हल्का सा हीट होता है लेकिन ज़्यादा नहीं। और दोस्तों इसकी बैटरी पावर बहुत अभी पावरफुल है। 3.5 मंथ यूसेज के बाद भी इसकी बैटरी पावर अभी बहुत है। अगर मैं 100% में GTA San Andreas खेलना शुरू करूँ 1.5 घंटे के लिए तो ज़्यादा से ज़्यादा इसकी बैटरी 75% तक पहुँचेंगी। मतलब बैटरी लाइफ इसकी बहुत अच्छी है। और इस मोबाइल की खासियत है कि ये मोस्ट प्रोबेबली हर एक ऐप जो है प्ले स्टोर पे सबको सपोर्ट करता है। हमें इस फ़ोन को रूट करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि पहले से ही ये लॉलीपॉप मार्शमेलो सपोर्ट कर रहा है। तो मार्शमेलो यूज़र्स के लिए ये अच्छी बात है, सारे वो रूटेड एप्लीकेशन फ्री यूज़ कर सकते हैं। जैसे आपने देखा भी इसने मुझे रिकॉग्नाइज़ करने से मना कर दिया था। तो दोस्तों कैमरा प्रॉब्लम इसका तो कोई नहीं, फ़ोटोज़ भी बहुत अच्छी ले लेता है, फ़ोटो में इसका कोई प्रॉब्लम नहीं और कैमरा इसका बहुत अच्छा है। इसमें बस 2 या 3 खामियां हैं, मैं अगर आपको बताऊँ तो। माइनर हीटिंग इश्यूज़, जैसे अगर आप इसे ज़्यादा चार्ज कर दे तो, या अगर इसकी बैटरी एकदम कम हो और आप गेमिंग ज़्यादा कर रहे हो तो ये हीट हो सकता है। और इसकी दूसरी ये खामी है कि ये कभी-कभी आपके फिंगरप्रिंट सेंसर को मानने से मना कर देता है। देखिए मैंने 3 बार किया तब जाके खुला। ठीक है, इतने भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसकी तीसरी इशू ये है कि इसमें गेम कभी-कभी लैग कर जाते हैं और कुछ नहीं। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि Moto G4 plus इतना भी कुछ बुरा फ़ोन है। I think so ये अब तक का निकला हुआ मोटोरोला का सबसे बेस्ट फ़ोन अगर मैं कहूँ तो ये ही है। और Xiaomi Redmi Note 3 और Li Eco LE 2 से तो ख़ास बेहतर अगर मैं रिकमेंड कर सकता हूँ तो Moto G4 plus, और साथ ही साथ Lenovo ZUK Z2 या फिर ZUK 1, उनसे भी ज़्यादा पावरफुल अगर आप फ़ोन लेना चाहे तो मैं आपको Moto G4 plus recommend करूँगा। और ये साथ ही साथ आपके एंड्रॉयड वेयर और VR boxes को भी सपोर्ट करता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो thank you दोस्तों, do share this video अगर आपको पसंद है तो, do subscribe and do like it. Thank you for watching.